नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah Kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सरकार के द्वारा देश के विकलांग नागरिकों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए निरंतर प्रयास किए जाते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश viklang pension yojana उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आरंभ की गई है। दोस्तों, यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ उत्तर प्रदेश viklang pension yojana से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारी, जैसे कि उत्तर प्रदेश viklang pension yojana क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, लाभ क्या मिलता है इसमें आपको, इसकी विशेषताएं क्या है, पात्रता क्या है, इसमें आपको यहाँ पर महत्वपूर्ण दस्तावेज क्या होंगे एंड यहाँ पर आप इसमें आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज़ आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश viklang pension yojana के मुख्य उद्देश्य के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो लोग शारीरिक रूप से विकलांग होते हैं वह कोई काम नहीं कर पाते हैं और वह पूरी तरह से अपने परिवार पर निर्भर रहते हैं। इन सभी परेशानियों को देखते हुए राज्य सरकार ने इस योजना को शुरू किया है। उत्तर प्रदेश viklang pension yojana के तहत राज्य सरकार ने विकलांग लोगों को आजीविका प्रदान करने के लिए सरकार प्रति माह यहाँ पर पाँच सौ रुपये की वित्तीय सहायता करेगी। इस योजना के जरिए विकलांग व्यक्ति अपनी आर्थिक ज़रूरतों को पूरा कर सकेंगे। तो उससे यहाँ पर अब वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश viklang pension yojana से जुड़े लाभ के बारे में। किसी योजना के तहत आपके यहाँ पर क्या-क्या लाभ देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों, इस योजना का लाभ राज्य के जो सभी विकलांग लोग हैं उन सभी को दिया जाएगा। जो राज्य के यहाँ पर विकलांग व्यक्ति होंगे उन सभी को यहाँ पर पाँच सौ रुपये की आर्थिक सहायता हर महीने यहाँ पर यानी कि प्रति माह दिए जाएंगे। सभी दिव्यांगों को शारीरिक रूप से viklang pension आवेदन पत्र भरने और उत्तर प्रदेश में विकलांग कल्याण विभाग के संबंधित अधिकारियों से मंजूरी मिलने के बाद ही पाँच सौ रुपये मिलेंगे। यानी कि जब आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर फॉर्म अगर आपका एक्सेप्ट हो जाता है तो उसके बाद यहाँ पर आपका एक चेकअप होगा, उसके बाद ही आपके जो पाँच सौ रुपये है मिलेंगे। राज्य सरकार ने विकलांग लोगों को आजीविका प्रदान करने के लिए इस योजना की शुरुआत की है। दूसरे यहाँ पर जो सरकार है चालीस परसेंट विकलांग आवेदक को पाँच सौ रुपये प्रति माह प्रदान करेगी। अब ये चालीस परसेंट क्या है ये मैं आपको वीडियो में आगे बताता हूँ। तो सब viklang pension yojana का लाभ उठाने के लिए विकलांग व्यक्तियों को इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करना होता है। अब दोस्तों यहाँ पर वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं यूपी viklang pension yojana के पात्रता के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आवेदक जो है वो उत्तर प्रदेश का यहाँ पर मूल निवासी होना चाहिए। यूपी viklang pension yojana के तहत विकलांग व्यक्ति की जो आयु है यानी कि एज लिमिट है वो अठारह वर्ष मिनिमम होनी चाहिए।
Z five J B six F nine one.
या फिर उससे ज़्यादा कितनी भी हो सकती है। दोस्तों, यहाँ पर आवेदक को जो 40% विकलांग होने की मैंने बात बताई, इसका मतलब है कि वो अपने शरीर में 40% से कम शारीरिक विकलांगता नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पर उससे अधिक है तभी यहाँ या फिर 40% तभी वो इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इस योजना के तहत जो आवेदक है उसकी पारिवारिक जो आय है वो एक हज़ार रुपये प्रति माह से अधिक नहीं होनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति यहाँ पर विकलांग है और किसी पेंशन योजना का लाभ ले रहा है तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। यदि विकलांग व्यक्ति तीन पहिए या फिर चार पहिए वाले वाहन का मालिक है तो ऐसे में यहाँ पर वो इस योजना में लाभ नहीं ले पाएगा। विकलांग लोगों को जो किसी भी सरकारी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, अगर यहाँ पर आप किसी भी सरकारी क्षेत्र में नौकरी करते हैं तो आप इस योजना के तहत पात्र नहीं हैं। अब दोस्तों, यहाँ पर वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कि अगर आप यहाँ पर इस योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें आपको यहाँ पर क्या-क्या दस्तावेज देने होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास आपका एक आधार कार्ड, पहचान पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, उसके बाद यहाँ पर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट यानी कि विकलांगता का जो प्रमाण पत्र होता है वो आपको यहाँ पर उसका एक जेरोक्स देना होगा, बैंक अकाउंट का पासबुक देना होगा एंड उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर एंड यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फोटो। अगर आपके पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल है तब आप इस योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अब वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं तब आप कैसे इस योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर राज्य के जो इच्छुक लाभार्थी है इस योजना के तहत आवेदन करना चाहते हैं तो जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर उनको सामाजिक कल्याण विभाग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका कि लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप इसकी होम पेज पर जाते हैं तो आपको यहाँ पर दिव्यांग पेंशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आपको दोस्तों उस ऑप्शन का चयन करना है। उसके बाद आपके पास एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन करे का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस पर टैप करना है एंड उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर न्यू एंट्री फॉर्म का एक ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है।
Five seven nine M U Q X H.
उसके बाद आपको वहाँ पर जो भी रजिस्ट्रेशन में चीज़ें पूछी जाएंगी, जैसे कि आपका विवरण, बैंक विवरण, आय विवरण, विकलांगता का विवरण, जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे सभी को वहां पर आपको अटैच करना है, सारी डिटेल्स को सबमिट करना है। उसके बाद आपको यहां पर फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देना है। उसके बाद वहां पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, तो आपको बस उस रजिस्ट्रेशन नंबर को अपने पास रख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपने आवेदक की स्थिति उसी वेबसाइट पर देख सकते हैं, जब भी चेक करना चाहेंगे उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आप अपनी स्थिति भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।